नमस्कार, आप देख रहे हैं AIPPA यानी कि All India Progressive Politics Association, वो मंच जहां हम बात करते हैं प्रगतिशील राजनीति की, उन मुद्दों की जो जन सरोकार से जुड़े हैं, वो मुद्दे जो देश में प्रगति लाएंगे या फिर प्रगति की बात करेंगे। और आज इन्हीं मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मिसेस पूनम गौतम जी, जो कि M R SETH JAIPURIA SCHOOL Kanpur road की प्रिंसिपल हैं। स्वागत है मैम आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमको इस काबिल समझा कि आप हमारे पास आए और हमसे हमारे विचार व्यक्त करने के लिए आपने कहा, धन्यवाद।
धन्यवाद मैम। तो मैम, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक ऐसा मंच है जहाँ पे हम लोग प्रगतिशील राजनीति, बेसिकली progressive politics के बारे में बात करना चाहते हैं। तो इस समय जिस तरह की राजनीति हो रही है प्रदेश में या फिर देश में, उसको लेके आप क्या सोचती हैं, उसमें क्या बदलाव देखती हैं?
देखिए, आज की जो politics है, अब मैं चाहूँगी माफ़ी पहले ही मैं मांग लूँ कि मैं सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगी, क्योंकि हम आ, मेरा विचार है और मेरे हिसाब से बाकी और जनता भी इस चीज़ को अग्री करेगी, बहुत ही ओछी politics हो रही है। एक ज़माना था जब हम कहते थे कि पॉलिटिशियंस के स्टैंडर्ड्स होते हैं। आज की politics में जो राजनीति नेता है वो राजनेता बहुत ही नीचे स्तर तक गिरता चला जा रहा है। उनको सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा दिखाई दे रहा है, उनको ये दिखाई दे रहा है कि हम कैसे जनता को बेवकूफ़ बनाएं और आगे बढ़ें। मेरे हिसाब से जो progressive politics होती है वो वो होती है जिसमें राष्ट्रहित सर्वोपरि होता है। असली राजनेता वही है जिसके लिए देश और देश की जनता उसके मैं से पहले, उसके सेल्फ से पहले आए।
जैसे पहले देखा जाता कि राजनीति एक समाज सेवा से जोड़ी जाती थी, लेकिन अब जैसा कि आपने बताया कि ओछी हो रही है, वो लोग राष्ट्रहित को पीछे रख के और सारे मुद्दों को लेके आते हैं। तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि क्यों ये सारी जो जाति है, धर्म है, ये सब मुद्दे राजनीति का हिस्सा क्यों नहीं होने चाहिए?
ये जाति धर्म किसने बनाए हैं? हमने बनाए हैं ना। जब हम अपने स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे थे तब हमने पूछा तुम कौन सी जाति के हो, तुम क्यों मेरे साथ अंग्रेज़ों को भगा रहे हो? तब तो किसी ने नहीं पूछा। आज के समय में हमको वोट चाहिए, एक पर्टिकुलर समुदाय को हमको खुश करना, ये जो अपीजमेंट पॉलिसी चल रही है ना, ये गलत है। ये जाति पाति धर्म ये सब कुछ नहीं है। हम वैसे बात करते ये फला फला धर्म बहुत बेकार है या ये जाति बहुत बेकार है, लेकिन हमारे बहुत से ऐसे अभिन्न मित्र हैं जो उन जातियों को, उन समुदायों को, उन धर्मों को बिलोंग करते हैं। क्या हमारे वो दोस्त खराब हैं? कभी नहीं। हम दिक्कत में होंगे, हमारा शायद परिवार एक बार को ना खड़ा हो, लेकिन हमारे वो अभिन्न मित्र जो होंगे वो आकर के हमारे पास खड़े हो जाएंगे। वो कभी नहीं सोचेंगे कि हम इस धर्म को हैं या हम इस जाति के हैं, हम क्यों जाएं इसके पास में। ये इसके बहुत सारे live एग्जाम्पल्स हैं जो हम अक्सर आज की डेट में, डे टू डे लाइफ में हम देख रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं होता तो शायद आज की डेट में ये समाज ख़त्म हो चुका होता।
मैम, अगर जैसे आप शिक्षा से जुड़ी हुई हैं, तो अगर मैं आपसे जानना चाहूँ, आपको क्या लगता है कि ऐसे कौन से कदम उठाने चाहिए जिससे हमारे देश की अगर हम शिक्षा के स्तर की बात करें, हम बात तो करते हैं विश्वगुरु बनने की, लेकिन कहीं ना कहीं कमी हम देखते हैं, तो शिक्षा के स्तर में आप कहाँ कमी देखती हैं और उसको किस तरह से बढ़ाया जा सकता है?
देखिए, शिक्षा के स्तर में सबसे पहली कमी तो मैं तो एक प्राइवेट स्कूल को बिलोंग करती हूँ। पहले समय था कि जो शिक्षा हम लोग प्रदान कर रहे थे प्राइवेट स्कूल्स में वो बहुत अच्छी थी। आज के समय में क्या हो गया है, डेली सरकार से, डीआईओएस से, बीएसए ऑफिस से, यहाँ से, वहाँ से, डीएम ऑफिस से, सब जगह से आज ये करना है। अगर उनको टारगेट मिला है कि हमें भाई मुख्यमंत्री जी किसी जगह पे जा रहे हैं और वो बहुत बड़ा स्थान है, वो पूरा पूरा ऑडिटोरियम भरा होना चाहिए, भाई हर स्कूल से इतने इतने बच्चे भेज दीजिए। क्यों, बच्चों की शिक्षा नहीं है क्या? मजाक बनाया हुआ है बच्चों की शिक्षा को। ज़रा सी ठंडी होती है छुट्टी हो गई, ज़रा सी गर्मी हो गई छुट्टी हो गई। हम अपने बच्चों को उतना सक्षम कैसे बना लें जब ज़रा ज़रा सी बातों पे इतना ज़्यादा इंटरफेरेंस हो रहा है। फिर दूसरी बात रही कि जहाँ पे मैं सरकारी स्कूलों की बात करूँगी, दो कमरे में आपके उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भी चलते हैं, वहाँ के लिए कोई मानक क्यों नहीं है? हमें अगर स्टेट एनओसी लेनी होती है तो उस एनओसी के लिए हमको दस तरह की एनओसी लेनी होती है कि इतना ग्राउंड होना चाहिए, क्लासरूम का ये साइज़ होना चाहिए, ये फर्नीचर होना चाहिए, लैब इतनी होनी चाहिए, पुस्तकालय में इतनी सारी किताबें होनी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो सरकारी विद्यालयों में ये क्यों नहीं? जबकि ज़्यादातर सरकारी विद्यालय तो रूरल एरियाज़ में है, वहाँ ज़मीन की कमी है क्या? जब शहरी एरिया में सरकार कहती है कम से कम एक एकड़ आपके पास ज़मीन होनी चाहिए प्राइवेट विद्यालय को, तो सरकारी विद्यालय में ये अनदेखी क्यों होती है? सरकारी विद्यालय का जो अध्यापक है वो कितना पढ़ाता है? क्यों हर कोई प्राइवेट विद्यालयों की तरफ आ रहा है? इस पे क्या वो गौर नहीं देते हैं? ये जितने भी राजनेता हैं, इनके बच्चे या जितने आईएएस हैं, जितने भी आईएएस हैं, उनके बच्चे प्राइवेट विद्यालयों में क्यों पढ़ रहे हैं? वो क्यों नहीं अपने बच्चों को सरकारी विद्यालय में पढ़ाते हैं? पढ़ाएँ ना। तो वो जो है सरकारी विद्यालयों का उस स्तर ऊंचा करने के बजाय प्राइवेट का भी स्तर नीचे गिराते जा रहे हैं।
तो मैम, इसका आप सोल्यूशन क्या देखती है कि किस तरीके से इस चीज़ को बदला जाए? आपकी तरफ से क्या सोल्यूशन इसका नज़र आता है आपको?
देखिए, इसका सलूशन तो जितनी भी पॉलिसीज़ बनती हैं, ये तो पॉलिटिशियंस बनाते हैं, राजनेता बनाते हैं। तो मेरी तो सबसे यही विनती रहेगी, ये रिक्वेस्ट रहेगी कि शिक्षा का स्तर नीचे गिराने के बजाय एक विश्वास हम लोगों पे करें। और दूसरा चीज़ है सरकारी विद्यालयों का भी स्तर इतना अच्छा कर दे। मैं सरकारी विद्यालय की पढ़ी हुई हूँ, मुझे गर्व होता है कि मैं पढ़ी हूँ वहाँ की, लेकिन आज की डेट में अगर मुझसे कह दो कि तुम अपने बच्चे को वहाँ पढ़ा दो, मैं नहीं पढ़ा पाऊँगी। एक ज़माना था जब सरकारी विद्यालय में एडमिशन नहीं होता था, जिसकी वजह से प्राइवेट विद्यालय आए। अब क्या है, प्राइवेट में एडमिशन नहीं होता, सरकारी में हो जाता है। तो सरकार की जो नीतियाँ हैं वो पॉलिटिशियंस अपना पर्सनल हित एक किनारे रख के देश हित को सामने रखेंगे तो ही सही नीतियाँ जो बनती हैं, नीतियों में कमी नहीं है, उसके इम्प्लीमेंटेशन में कमी है। तो उसके इम्प्लीमेंटेशन को वो इंश्योर करें कि वो सही तरीके से हो।
हमने सरकारी नीतियों की बात की, राजनेताओं की बात की, पर क्या आपको नहीं लगता कि इसमें जनता का भी बहुत बड़ा हाथ है कि कहीं ना कहीं हम, क्योंकि उन नेताओं को हम ही लेके आते हैं, तो क्योंकि अभी कोई चुनाव आने वाले, विधानसभा चुनाव आने वाले, देखा क्या जाता है, अगर मैं आपकी बात करूँ, जैसे आपने बहुत सारे मुद्दे उठाए, कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं कि जैसे हर बार क्या होता है, हमने देखा है ये चीज़ कि हर बार एक ना कोई ना कोई भावनात्मक मुद्दा उठ जाएगा या फिर राष्ट्रीय मुद्दा उठ जाता है। जो वहाँ के स्थानीय मुद्दे होते हैं, अगर मैं बात करूँ लखनऊ के इस एरिया में, यहाँ पे क्या क्या दिक्कतें हैं, इन मुद्दों की कोई बात नहीं करेगा। कोई अगर वोट देने जाएगा, अगर जनता भी वोट देने जाएगी, वो देगी हमारा राजनेता कौन है, राष्ट्रीय चेहरा कौन है, इस तरीके से। तो इसका दोषी आखिर आप किसको मानती हैं? ये जनता होती है कि वो अपने मुद्दे नहीं देखती है और सीधे एक चेहरा देख लेती है, या फिर ये राजनीतिक पार्टियां होती हैं जो उन्हें भटका देती हैं?
इसमें दोनों ही दोषी हैं। दोषी इसलिए है कि जो मैं अभी शिक्षा के स्तर की बात कर रही थी, राजनेता तो अपना उल्लू सीधा करना जानते हैं। उनको लगता है कि अगर उनकी जनता ज़्यादा पढ़ लिख जाएगी तो उनकी सोचने की जो क्षमता है, उनकी क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। They will start analysing what is good and what is wrong bad for them. और जिस दिन आम आदमी क्या उनके लिए अच्छा है, क्या उनके लिए भला है, इस चीज़ को एनालाइज करने लग जाएगा, उस दिन ये राजनेता को वोट नहीं मिलेगा। तो ये हो सकता है मेरी सोच गलत हो और अगर किसी को बुरा लगता है मैं फिर से माफ़ी मांग लूँगी, बट इसमें गलती दोनों की है। देखिए, हम इंसान हैं और हम लोग भावुक होते हैं। अब एकदम से कहीं कुछ हो जाता है तो हम लोग भावनाओं में बह जाते हैं और राजनेताओं को मालूम है कि आम जनता की भावनाओं के साथ कैसे खेलना है।
तो हमारे इस मन से आप, क्योंकि जनता वोट करने जाएंगी, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि वो किन मुद्दों को देखें? आपकी नज़र में इस बार अगर हम uttar pradesh की बात करें, लखनऊ की बात करें, तो ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिन पे एक्चुअल में राजनीति होनी चाहिए?
सबसे पहला है सड़क, ट्रैफिक और हालांकि लॉ एंड ऑर्डर में काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुआ है, बट स्टिल मैं ये कहूँगी कि लॉ एंड ऑर्डर में अभी भी बहुत बहुत इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। और जो लाइक हुलीगन्स हैं, इन लोगों पे थोड़ा सा और सख्ती दिखाए सरकार। यही चीज़ें हैं।
मैम, अब कोरोना की अगर हम बात करें, हम दो लहर से बीत चुके हैं, कितना सारा असर उसका शिक्षा में पड़ा सबने देखा। अब आने वाला क्योंकि तीसरी लहर भी आ चुकी है, तो आपको क्या लगता है कि उसके लिए हम लोग कितना तैयार हैं या फिर उससे डील करने के लिए हमें क्या-क्या कदम उठाने चाहिए? स्कूली तौर पर अगर मैं बात करूँ कि बच्चों की शिक्षा उससे ना अफेक्ट हो ज़्यादा से ज़्यादा, उसके लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, सबसे ज़्यादा तो हम शिक्षा जगत वालों को दिक्कत हुई है। हम लोगों ने अपने आप को तुरंत update किया। टीचर्स की अगर मैं बात करूँ तो हमारे अध्यापक अध्यापकों ने आ, स्कूल में आते थे छः घंटा आठ घंटा काम करते थे, लेकिन कोरोना काल में टीचर्स ने छः घंटा आठ घंटा के बजाय चौबीस घंटा काम किया है। वीडियो बनाते थे तो ऐसा होता था रात में जब सब सो जाते थे, पंखा बंद करके, वो तो गर्मियों का मौसम था, पंखा बंद करके वीडियो बनाते थे, कहीं पंखे की भी आवाज़ तो नहीं आ रही है। बहुत मेहनत करी है हम लोगों ने। तो मैं तो अपने जितने भी टीचर्स हैं, किसी भी विद्यालय के हों, कहीं भी हों, मैं उनके लिए तो शत शत नमन करूँगी जो मेहनत करी है। और मैं कोरोना की अगर बात करूँ और मैं तीसरी लहर की बात करूँ तो हमें सिर्फ और सिर्फ दोष देना आता है। आप किसी भी मॉल में चले जाइए, किसी भी दुकान में चले जाइए, अगर आपके बगल में कोई खड़ा हुआ है और आप उससे कह दें भाई साहब ज़रा मास्क पहन लीजिए, पलट के इतने गंदे से वो इंसान घूरेगा या फिर कह देगा आपको इससे मतलब। जब हम खुद सेल्फ डिसिप्लिन्ड नहीं होंगे तो हम अगले को क्या सिखाएंगे? तो ये चीज़ तो सबसे पहले जनता में आनी चाहिए ना। क्या हम इंतज़ार करें कि कोरोना इतना बढ़ जाए और उसके बाद फिर हम उस चीज़ में अपना डिसिप्लिन दिखाएं? देखिए, युवाओं की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैं सभी युवाओं से मैं विनती करूंगी, सोच के समझ के अपने जो आँखें हैं, कान हैं, सब खोल के ही वो वोट डालें। वो देखें कि उनके लिए क्या अच्छा है, क्या नहीं अच्छा है। क्योंकि हम अगर बेरोज़गारी की बात करें तो बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। मैं एक विद्यालय की प्रधानाचार्य हूँ, मेरे पास में बीटेक एमटेक के सीवीज़ आते हैं, वो पाँच हज़ार दस हज़ार की नौकरी के लिए भी तैयार हो जाते हैं। अभी तक तो ये था, अब लेटेस्ट ट्रेंड ये है कि बीडीएस, एमबीबीएस, कहाँ भाई? मैंने कहा फिर बेटा आपने मेडिकल की पढ़ाई क्यों की? मैम नहीं, हमें तो टीचिंग करनी है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे इतना पैसा नहीं कमा पा रहे जितना उनको टीचिंग में मिल जा रहा है। तो इतना देख के बहुत कोफ्त होता है, कष्ट होता है, दुख होता है कि माँ बाप ने लाखों रुपया खर्च किया उनकी शिक्षा में, तो बच्चा आज इतने कम उस पर आ रहा है काम करने के लिए।
मैम, सरकार तो बोलती है हम स्किल इंडिया को बढ़ावा दे रहे हैं, पर ऐसे क्या स्किल इंडिया, जैसे आपने हमें एग्जांपल दिया कि लोग आते हैं, एक्चुअल में आते हैं, तो ये कहाँ पे कमी है, इसमें कहाँ पे कमी आप देखती हैं?
देखिए, स्किल इंडिया की मैं बात करूँ, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, लेकिन दिक्कत आती है ग्राउंड लेवल पे, जो इम्प्लीमेंटेशन की बात होती है वहाँ पे आती है। आप स्किल इंडिया के लिए जाइए बैंक्स में लोन के लिए, आपको कैसे लोन मिलेगा? बैंक मैनेजर पहले कह देगा इतना परसेंट तो मेरा है, आप कैसे ले लेंगे? आपकी अगर बैंक में जान पहचान नहीं है आपको लोन मिल ही नहीं सकता है। आपका रिकॉर्ड चाहे कितना भी अच्छा हो। नीरव मोदी लोग ऐसे कैसे तैयार होते हैं? ऐसे ही तो तैयार होते हैं। आपका लिंक है, आपके कॉन्टैक्ट हैं, आपको जितना लोन चाहिए मिल जाएगा। स्किल इंडिया में ज़्यादातर उन्हीं लोगों को लोन मिला है जिन लोगों के कॉन्टैक्ट्स थे, उन्होंने इधर उधर थोड़ा बहुत दिखा दिया, उसके बाद पैसा इस्तेमाल किया, हो गया उनका काम।
तो मैम जाते जाते कि आपको क्या लगता है कि किस तरीके से progressive politics हमारे देश में लाई जा सकती है या समझी जा सकती है या उसमें क्या क्या मुद्दे होने चाहिए?
देखिए, progressive politics में सबसे पहले तो हमें अपनी अंतरात्मा को झकझोरना होगा। एक हम अगर सरकारी दफ्तर में जाते हैं काम के लिए तो उस सरकारी दफ्तर का बाबू भी, बाबू छोड़िए चपरासी भी आपसे पाँच सौ रुपये की, हज़ार रुपये की उम्मीद करता है। हमें वहाँ से रुक, रोकना होगा। हम पैसा दे के काम क्यों कराएं? ये है जनता की वो कि जिस दिन जनता ने पैसा देना बंद किया काम के लिए, उस दिन ये अपने आप घुटने टेकेंगे। और पॉलिटिशियंस को अपने स्वयं से उठ करके देश हित में सोचना होगा ताकि हमारा देश आगे बढ़े और हमारी जनता भी आगे बढ़ सके।
तो मैम क्योंकि AIPPA द्वारा एक मुहिम चलाई जा रही है कि हम चाहते हैं कि लोगों के दिमाग में ये चीज़ जाए, ये कॉन्सेप्ट जाए कि politics सिर्फ अपने लिए नहीं होती, वो समाज सेवा का काम है और उसमें भी अगर हम लोग प्रोग्रेसिव उसे बना लें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा हमारे देश के लिए। तो इस मुहिम के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी?
ये मुहिम बहुत अच्छा है और मैं आप लोगों को शुभकामनाएं देना चाहूँगी। My best wishes to the entire team. I wish कि एक जागरूकता हो पूरी आम जनता में, पब्लिक में, ताकि हम जितने भी अनसोशल एलिमेंट्स हैं उनको हम हटा करके एक अच्छा समाज और एक अच्छे राष्ट्र के तरफ अग्रसर हो सके।
धन्यवाद मैम। तो ये थी मिस मिसेस पूनम गौतम जी। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।